नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका फिर से हमारे जो है एक और नई वीडियो में। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि kanya sumangala yojana में काफ़ी सारे अपडेशन की जो है अब ज़रूरत होने वाली है। जैसे कि दोस्तों आपको पता ही है कि नाम वगैरह में काफ़ी ज़्यादा मिस्टेक जो है लोगों ने की हुई है और उनको जो है काफ़ी ज़्यादा समस्याएं भी आ रही हैं। तो दोस्तों आ, मैंने इस वीडियो में थोड़ी सी ये कोशिश करनी है कि आपको मैं अच्छे से ये समझा पाऊँ कि आप आखिरकार करेक्शन किस टाइप से कर पाएंगे। आप देख सकते हैं लिविंग स्टेटस जो है यहाँ पर दिखाना होगा हमें, तो उसके लिए जो है मैं प्रॉपर ये वीडियो लाया हूँ। प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर देना है जो लोग नए हो चैनल पर, और जो लोग हमारे पुराने भाई हैं तो उनके लिए जो है धन्यवाद है कि इतने समय से जो है आप हमसे जुड़े हुए हैं। वीडियो को लाइक भी करें और जो है शेयर भी करें ताकि और लोगों को भी इसकी जो है हेल्प मिल सके। पहले ये करना है आपको कि आपको जो है अपनी आईडी जो है लॉगिन कर लेनी है मेन साइट पर जा कर के, जो कि kanya sumangala yojana की जो साइट है मेन वेबसाइट, उस पर पे जा कर के आपको लॉगिन कर लेना है। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो कोई इस तरीके का जो पेज है वो ओपन हो जाएगा, जो कि आप अपनी स्क्रीन पर जो है देख रहे हैं। दोस्तों यहाँ पर रेड कलर में आपको लिखा भी आएगा, कृपया अपने जो है पहले अपना आधार का जो विवरण है उसको update कर लें। तो दोस्तों जिस समय पर आप अपना आधार update करेंगे उसी समय पर आप अपने नाम में आधार के अकॉर्डिंग करेक्शन कर सकते हैं। तो मैं ये बात जो है आपको जो है बताना चाहता हूँ कि आप आधार कार्ड जब update कर रहे हैं तो उस समय पर आप अपना प्रॉपर जो नाम वगैरह है वो करेक्ट कर सकते हैं, सही कर सकते हैं। अगर आपने आधार कार्ड अपडेशन नहीं कराया है तो प्लीज़ करा लें, आप खुद से भी कर सकते हैं। मैंने पहले जो है वीडियो बनाई हुई है उसमें आप चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपने जो है नहीं देखा है या आपको लगता है कि उस पर जो है दोबारा वीडियो मैं बना पाऊँ तो आप मुझे नीचे कमेंट में कमेंट ज़रूर करें। तो दोस्तों प्रोफाइल पर आ जाना है और यहाँ पर कई सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, जैसे कि my profile, change password, change bank account. Bank account की डिटेल भी जो है आप चेंज कर सकते हैं। update प्रोफाइल का ऑप्शन है, update आधार का ऑप्शन है और update living status. तो अभी जो मैं बताने वाला हूँ वो है update living status का। तो चलिए दोस्तों आ, कैसे करना है, अब नीचे हम स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर जैसे ही आप इसको आ, जो है क्लिक करेंगे living status पर तो आप देखेंगे तो यहाँ पर आ जाएंगे और update parents living status यहाँ पर यानी कि माता पिता की जीवन स्थिति अद्यतन करें तो उनके जो है यहाँ पर आपको नाम वगैरह देना होगा और ये भी बताना होगा कि जीवित है कि नहीं है। तो ये स्टेटस आपको जो है मेंशन रखना है और जो आवेदक हैं या आवेदिका हैं उनको जो है इसको रखना है। कहने का मतलब ये है कि अधिकांशतः गर्ल्स के लिए ही है। मान लीजिए मदर ने जो है इसको जो है अपने नाम पर कराया हुआ है और बच्चों को ऐड किया हुआ है तो वो भी अपना जो है ये सब चीज़ें update कर लें। अगर update पहले से ही है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आप चेकआउट कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर मदर नेम आ रहा है तो नेम इंग्लिश में जो है update कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको नेम लिख करके यानी कि नाम हिंदी में लिखा आ रहा है और उसके बाद में जो करंट स्थिति है वो लिखना है। जैसे यहाँ का लिखा हुआ है कि करंटली नॉट अलाइव, तो यहाँ पर जो है फ़िलहाल जीवित नहीं है तो उस इसको रहने देना है। अगर जीवित नहीं है तब, ठीक है, मदर की स्थिति में, तो यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है ये चीज़ें, और इस पर डिक्लेरेशन पर चेक मार्क लगा देना है, ठीक है। अगर जीवित है तो यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आ जाएगा। मैं नीचे स्क्रॉल कर देता हूँ, उसके बाद मैं दिखाता हूँ क्या है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से जो है ये चेक मार्क लगा हुआ आ जाएगा, और जो येलो कलर बना हुआ आ रहा है कि update जो है मदर लाइव living status, तो उस पर जो है living status पे यहाँ पर आप कर सकते हैं। और कुछ इस टाइप से जब नीचे आएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आ जाएगा कि life status has been updated successfully, यानी कि जो जीवन स्थिति है वो सफलतापूर्वक update हो गई है। तो कुछ इस टाइप से कर सकते हैं। तो इसमें नाम वगैरह सब कुछ आप चेंज कर सकते हैं। अगर कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट में कमेंट करें। अब एक चीज़ ये है कि अगर आप खुद से नहीं कर पा रहे हैं तो जनसेवा केंद्र पर जा कर के भी करवा सकते हैं। और यदि इससे भी ज़्यादा प्रॉब्लम है कि भाई हम जनसेवा केंद्र पर भी नहीं कराना है, सरकारी कार्यालय की मदद भी आप ले सकते हैं। तो एक डिपार्टमेंट जो है हर ज़िले में बना हुआ होता है, जो कि आप आपने देखा भी होगा, जो कि ये बना हुआ है कि महिला बाल विकास कल्याण विभाग। तो महिला बाल विकास कल्याण विभाग में आप जा सकते हैं और वहाँ पर जा कर के आप जो है चीज़ों को update जो है करा सकते हैं। तो गाइस सबसे पहले मेरा यही है कि जो लोग न्यू हैं, नए हैं, उनको आवेदन कैसे करना है, क्या करना है, तो उसके लिए मैंने पहले से ही वीडियो बना दी है। अगर आप चाहते हैं कि मैं जो है वीडियो बनाऊं तो प्लीज़ यार कमेंट में कमेंट कर दिया करो, लिख दिया करो। और इसको वीडियो बनाने के लिए क्या है कि एक तो बहुत ज़्यादा टाइम निकालना पड़ता है, आ, क्योंकि जॉब में हूँ मैं भी अभी, तो उसलिए मुझे थोड़ा सा टाइम निकालना पड़ता है। इसलिए आप मुझे कमेंट करेंगे तो तब मैं जो है उसमें और भी ज़्यादा आपके लिए जो है कर पाऊँगा कुछ मदद। तो दोस्तों मिलते हैं ऐसे ही अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।